हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने येट्यूब चैनल संदर मेत पर तो आज के इस वीडियो में हम लोग जोड करना घटाना गुना करना भाग करना ये चारो ही चीज़े करना सिखेंगे तो वीडियो का आप सुरू से लेकर लाश्ट तक देखिए जिससे के आपको सब कुछ समझ में आ सकें तो चलिए सबसे पहले हम लोग जोड का सबल हल करते हैं तो देखिए पहला सबल क्या है हमको इस संख्या में इस संख्या को जोडना है तो हम लोग कैसे करते हैं उपर बल पांच लाइन खिचेंगे एक दो तीन चार पांच इसके बाद नीचे कितना है देखिए एक है तो हम लोग एक और लाइन खिचेंगे इसके बाद सब लाइन को हम लोग गिनेंगे तो देखिए एक दो तीन चार पांच छे हम लोग अच्छे हो गया तो इसके नीचे हम लोग लेखेंगे 6, इसके बाद देखिए 2 है, हम लोग 2 लाइन लेंगे, 1, 2, उसके नीचे कितना है, 7, यानि हम लोग ओर 7 लाइन की चिना है, देखिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, अब इन सभी लाइन को गिनेंगे, तो देखिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 आ गया, तो इसके नीचे हम लोग लेंगे 9, इसके बाद देखिए 4 में 2 को जोडना है, तो सबसे पहले हम लोग 4 लाइन लेंगे, तो 1, 2, 3, 4, उसके बाद 2 और लाइन लेना है, तो देखिए 1, 2, अब इनको गिनेंगे, देखिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, हम लोग अच्छे आगे, तो यहां पर लोग लिखेंगे 6, इसके बाद देखिए यहाँ पे 6 है और फिर 3 उसमें जोड़ना है तो सबसे पहले हम लोग 6 लाइन खीचेंगे तो 1,2,3,4,5,6 उसमें 3 जोड़ना है तो देखिए 1,2,3 अब इन सब को एक साथ गिनाएंगे तो 1,2,3,4,5,6,7,8,9 इस तरीक से हम लोग जोड़नाते हैं चली अब हम लोग घटाओं का सवाल को हल करते हैं तो देखिए घटाओं का सवाल हम लोग हल कैसे करते हैं उपर वाला संख्या जो है उतना लाइन खीचते हैं और नीचे वाला जितना है उतना कार देते हैं तो देखिए उपर में 6 है त चार-पांच-छे अवंको उसमें से तीन गटाना था हुआ हुआ रहें तैन जो पहिता में त्यझा थे निजिसे इसको magने य naar 不要 बचा है तो औरvana चाहिए वाई तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, अब उसमें समको दो घटाना है, तो लोग दो लाइन काट देंगे उसमें, कितना बचा अब देखिए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे, छे, उसी तरह इसमें भी पहले पांच लाइन खिचेंगे और इसमें से चार काट देंगे, तो सबसे पर पांच लाइन खिचते हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, अब इसमें समको चार काट देना है, तो देखिए, एक, दो, तीन, चार, तो बचा कितना, एक, तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे, एक, चले, अब उसी तरह इसमें भी 9 में से 5 घटाना है तो सबसे पहले 9 लाइन खीचेंगे तो 1,2,3,4,5,6,7,8,9 अब उसमें से 5 उसमें काट देंगे तो 1,2,3,4,5 तो में लोग को बचा कितना 1,2,3,4,4 बचा जिसको हम लोग यहाँ लिख देंगे तो इस तरीक से हम लोग घटाना भी करते हैं तो चली अब हम लोग गुना वरा न सेकते हैं तो देखिए गुना किस तरीक से करते हैं यह उपर वाला संक्या है उसको हम लोग 2 से गुना करते हैं तो देखिए जो निचे पेल अमलोग क्या करेंगे दो का पाळा पढ़ेंगे 4 बार तो चेले दो का पाळा पढ़ते हैं 2 हुआतकम 2, 224, 236, 248 तो 24 कैं चेले को brings, 8 नीचे में लिखेंगे 8 अब 2 का पाळा दो बर पढ़ेंगे तो 2 हुआतकम 2, 224, तो नीचे लिखेंगे आमलोग 4 अब 2 का पाड़ा 3 वर पड़ेंगे तो 2 एक्कम 2, 2 दूनी 4, 2 तिया 6 तो हम लोग यहाँ लिखेंगे 6 इसका भी होगे अब 2 का पाड़ा हम लोग 6 वर पड़ेंगे तो 2 एक्कम 2, 2 दूनी 4, 2 तिया 6, 2 चोके 8, 2 पचे 10, 2 चोके 12 यहां यहां लिखेंगे 12 इस तरहे से हम लोग गुना करते हैं और यह हम लोग का उत्तर आगया तो चलिए और एक question बना के देखते हैं तो इसमेंधे तो चलिए 3 का पढ़ा पढ़ना के तो चलिए 3 का पढ़ा पढ़ते हैं पांच बार तो 3них30 26 तो तिन त्या नो तिन चो के बार तिन पच्चे पंद्रा तो हम लोग का क्या आएगा 15 आएगा इस तरीक से तो हम लोग एकाई का इस्ताने वाले लिखते हैं और दहाय वाला हसल चला जाता है तो देखिए एकाई वाले कितना है 5-6 तो लोग यहापे 5 लिखेंगे और एक हस छाएगा उस्के वाद 3 का पढ़ा दो बर पढ़ेंगी तो तीन का पढ़ा और एक हासिल था तो उसको उसमें जोड़ेंगे तो छे-बेंगी हमको ऊकने 1 3,2,6,3,9,3,4,12 तो 12 क हम लोग क्या लखेंगे? 12 का 2 लखेंगे और 1 हासिल चला जाएगा अब 3 का पड़ा 8 बड़ पड़ते हैं तो 3 अक्कम 3,3,2,6,3,9,3,4,12,3,5,15,3,6,18,3,7,21,3,24 तो 8 बड़ में 24 आ जा जा रहा है और एक हासिल था तो 24 और एक 25 हो जाएगा तो यहाँ आप आम लोग लिखेंगे 25 तो इस तरीक से हम लोग गुना करते हैं चलिए अब आम लोग भाग करना सिखते हैं हाग किस से करना हम लोग को 2 से भाग करना है तो देखिए सबसे पहले इधर 1 अंक है तो इधर भी हम लोग एक अंक लेंगे तो इधर कितना है 8 है तो हम लोग को 2 का पहड़ा पढ़ना है और देखना है कि 2 का पहड़ा में 8 आता है या नहीं आता है अगर नहीं आता है तो उससे कम जो आएगा उसको लिखेंगे तो चलिए 2 का पढ़ा पढ़ते हैं 2 एककम 2, 2 दुनी 4, 2 तिया 6, 2 जोके 8 तो 4 बार में हमलोग का 8 आ जा रहा है तो हमलोग यहाँ पे लिखेंगे 4 4 बार पढ़ा पढ़े तो यहाँ पे 4 लिखें कितना आया? 8 आया तो हमलोग 8 लिखेंगे इसके बाद 8 से 8 घटाएंगे, तो कितना बचेगा? 0, यानि कुछ भी नहीं बचेगा, चलिए, अब 9 को उतारेंगे, अगला सिंख्या उतारते हैं, तो उतारें 9 को, अब 2 का पढ़ा पढ़ेंगे, वो देखेंगे उसमें 9 आता है, या उससे कम जो आएगा उसको लिखेंग तो हम लोग 5 बार नहीं, 4 बार पढ़ेंगे, तो 2 चोके 8 हो जाएगा, तो हम लोग लिखेंगे, 2 चोके 8, अब 9 मैंसे 8 को घटाएंगे, तो 9 मैंसे 8 घटाएंगे, तो कितना बचेगा? 1 बचेगा, तो हम लोग या पढ़ेंगे 1, इसके बाद अगला सिंख्या यानि 5 है, तो हम लोग 5 को निचे उतारेंगे, तो हम लोग 5 को निचे उतारेंगे, तो हम लोग 5, तो हम लोग 5 को बन गया, 15, अब 2 का पढ़ेंगे, और देखेंगे, 2 का पढ़ें 15 आता है, या इससे कम जोएगा, उसको लिखेंगे, तो चलिए 2 का पढ़ेंगे, तो चलिए 2 का पड़ेंगे तो 2 सत्य कितना होता है 14 होता है तो हाप लोग लखता है जीरो अब दो का पड़ा पड़ेंगे उसमें देखेंगे पांच बार में लुग का 10 आज आ रहा है यहां पर लोग लिखेंगे दो पच्छे यह लिखेंगे दस उप 10 में इसे 10 घटाएंगे तो कुछ भी नहीं बचेगा तो जब लोग का लास्ट में कुछ भी नहीं बचेगा तो हम लोग का इंसर आ जाएगा यह हम तीस त्रिक्सन लोग भाग करते हैं अपको सब कुछ समझ में आ गया होगा अगर वीडियो पसंद आया हो तो पिलिज वीडियो को लाइक करतीजेगा और अपने दोस्तों में भी इसको शेर कीजेगा अगर चैनल पर पहली बार आया है और इस तरह के वीडियो देखना चाहते हैं तो पिलिज चैनल को सब्सक्राइब कर लेज़ेगा मिलते हैं नेक्ट वीडियो में